दोस्तों, मैं बता रहा हूँ load chart देखने के बारे में कि हम load chart को कैसे देखेंगे, ठीक है। ये देखिए, ये जूम लाइन 75 ton, 75 Q Y seventy five भी का load chart है, ठीक है, 75 ton का load chart है। इसमें हमको कैसे देखेंगे, क्या इसमें कहाँ क्या क्या रहता है, तो हम कैसे मालूम चलेगा क्या है, तो वो चीज़ आपको कभी भी आप load chart देखने जाओगे तो ठीक है, तो उस हिसाब से हम आपको बता रहे हैं कि कैसे load chart देखा जाता है। तो पहला चीज़, सबसे पहले चीज़ आपको क्या देखना रहता है, रेडियस, वर्किंग रेडियस, जो हम काम करेंगे उसका रेडियस, ठीक है। <clears throat> तो ये जो हमारा है ये रेडियस है, ठीक है, तीन मीटर, साढ़े तीन मीटर, चार मीटर, ये जो लाइन में है, ठीक है, यहाँ ऊपर से और नीचे तक, ठीक है, यहाँ तक ये आपका रेडियस है, ठीक है, कि हम इस रेडियस में हम कितना माल उठा सकते हैं, ठीक है। ये चीजें हैं, ये देखिए, ये वाली, ये चीजें आपको बूम लेंथ है, मेन बूम लेंथ ऊपर लिखा हुआ है, ठीक है, ये आपका बूम लेंथ है, ये वाली लाइन बूम लेंथ के बारे में, ठीक है। और ये देखिए, ये जो चीज है ये हमारा केजी में दिया हुआ है कि हम कितना माल उठा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कितना दिखा दिखा रहा है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड के जी, यानी कि पचहत्तर हजार के जी, पचहत्तर हजार के जी का मतलब हो गया पचहत्तर ton, ठीक है। ग्यारह पॉइंट सिक्स बूम लेंथ है और तीन मीटर रेडियस है, तो हम उठा सकते हैं कितना, पचहत्तर ton, ठीक है। तो इसके लिए आपको चीज जैसे कि और भी जरूरत पड़ेगा, तो ये चीजें नीचे आएँगे, ठीक है। तो ये चीज आपको दिखा रहे हैं, ये चीज आपको दिखा रहा है कि मेन बूम, फर्स्ट बूम आप कितना निकालेंगे और सेकेंड बूम कितना निकालेंगे, ठीक है। तो इसमें अगर हमको पचहत्तर ton का माल उठाना है, जैसे कि वैसे तो बहुत कम ऐसा नहीं होता है, बट इसका कैपेसिटी उतना बनेगा, ठीक है, पचहत्तर ton का कैपेसिटी बनेगा। तो कब बनेगा कि हम मेन बूम पे जो बेसिक बूम रहेगा, ग्यारह पॉइंट सिक्स मीटर का बेसिक बूम होता है, तो उसमें अगर तीन मीटर हम रेडियस बनाते हैं तो उसकी कैपेसिटी बनेगी पचहत्तर ton की, ठीक है दोस्तों। ऐसे ही अगर जैसे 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 ग्यारह पॉइंट सिक्स मीटर बूम लेंथ है, ऐसे ऐसे अगर हम बूम डाउन करते हैं तो रेडियस बढ़ता जाएगा। तो जब हमारा रेडियस बढ़ता जाएगा तो हमारी जो कैपेसिटी है वो घटता जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो जैसे तीन मीटर है तो पचहत्तर ton उठाएँगे और फिर साढ़े तीन मीटर रेडियस हो जाता है तो वहां चौसठ ton का आ जाता है, ठीक है। फिर रेडियस बढ़ता जाता है, जैसे चार चार मीटर रेडियस आ गया तो यहाँ पे हम छप्पन ton ही उठा सकते हैं। ऐसे ऐसे अगर जैसे जैसे हमारा रेडियस बढ़ता जाता है वैसे वैसे हमारी कैपेसिटी घटती जाती है। अब जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारा नौ मीटर रेडियस बन रहा है तो यहाँ पे हम कितना उठाएँगे, अठारह ton, कितना में, ग्यारह पॉइंट सिक्स मीटर जो हमारा बेसिक बूम है उससे, ठीक है। अब ऐसे ही देखिए, ये ये वाली चीज है, अब नीचे आइए और यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं, जैसे कि ये हमको ये दिखा रहा है कि आप फ़र्स्ट बूम कितना निकालेंगे, यानी कि फ़र्स्ट टेली कितना निकालेंगे, बेसिक बूम के बाद से जो फ़र्स्ट टेली है वो हम कितना निकालेंगे, ठीक है। और ये सेकेंड टेली है, वो दिखा रहा है कि हम सेकेंड टेली कितना निकालेंगे। ये रिविंग है, फॉल्स है, रिविंग फॉल्स यानी कि जो रोप होता है कि कितने कितने लेयर की है। तो यहाँ पे हमको अगर पचहत्तर टन का माल उठाना है, जैसे इस वाले लाइन का माल उठाना है, तो हमको रिविंग फॉल्स बारह चाहिए, ठीक है दोस्तों। और ये देखिए ये हुक का दिया है, तो हुक हुक का जो कैपेसिटी है वो पचहत्तर टन का कैपेसिटी है उसका, ठीक है, जो हमारा हुक है, ठीक है। ये चीजें हैं। ऐसे ही अगर जैसे देखिए अब ये चीजें हैं, यहाँ आइए, ये पंद्रह पॉइंट छः, ठीक है, मेन बूम बूम लेंथ है, ठीक है। बूम लेंथ अगर इतना रहेगा पंद्रह पॉइंट सिक्स और तीन मीटर रेडियस बनता है, तो हम कितना माल उठाएँगे, पचास टन, ठीक है, पचास टन उठाएँगे। ऐसे ही इसका रेडियस बढ़ता जाएगा तो वैसे वैसे हमारा कैपेसिटी घटती जाएगी, ठीक है। तो अगर हमको इस वाले लाइन में काम करना है तो हम क्या कितना निकालेंगे, देखिए एक तो ग्यारह पॉइंट सिक्स मीटर तो हमारा बेसिक बूम हो जाएगा, उसके बाद से फ़र्स्ट टेली निकालेंगे चार मीटर का, बस, उसके बाद कुछ नहीं। उसके बाद जो हमारे फॉल्स होंगे, जो लेयर होंगे, जो बूम बूम पुली और हुक हुक ब्लॉक पुलिस में जो लपेटा हो गया, वो वो नौ नौ होगा, नौ हाथ होगा, ठीक है, नौ हाथ होगा। तो इसको हम आ, इतना मतलब ये वाली लाइन में हम काम कर सकते हैं, ये इस वाले लाइन में काम कर सकते हैं, मतलब इस इतना टन हमको अगर उठाना है, पचास टन, अड़तालीस टन, ऐसे करके, तो हमारा पंद्रह पॉइंट सिक्स बूम लेंथ रहेगा, ठीक है। हमारा ये फ़र्स्ट टेली चार मीटर निकालेंगे, ठीक है, सेकेंड टेली नहीं निकालेंगे, ये हमारा रिविंग फॉल्स रहेगा, तब हम इस लाइन में काम कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही अगर हमारा जैसे और ज्यादा बूम लेंथ निकाल दिए nine point six, nineteen point six metre, तो यहाँ पे हमारा कैपेसिटी तीन मीटर पे कितना बन रहा है, चालीस टन का, ठीक है दोस्तों। ऐसे ही ऐसे ही होता जाएगा, जैसे जैसे हम बूम लेंथ बढ़ाएँगे वैसे भी हमारी कैपेसिटी घटती जाएगी, ठीक है दोस्तों। देखिए यहाँ पे ग्यारह पॉइंट सिक्स टन था तो हम पचहत्तर टन उठा रहे थे तीन मीटर की रेडियस पे ही, बट अगर हम वही बूम निकाल दिए पंद्रह पॉइंट सिक्स तो हमारा यहाँ कैपेसिटी तीन मीटर रेडियस पे ही घट गया, कितना हो गया, पचास, पचास टन हो गया। ऐसे ही हमारा घटता जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब ये चीज आपका टन है, ठीक है, कितना टन हम वेट उठा सकते हैं। ये चीज हमारे क्या है, ये हमारा बूम लेंथ है, हम कितने बूम लेंथ में कितना काम कर सकते हैं। ये लास्ट में देखिए यहाँ पे आ गया है चौवालीस मीटर। अगर हम फुल्ली अपना पूरा बूम निकाल देते हैं, सारे बूम निकाल देंगे, चौवालीस मीटर हमको नि, निकाल देते हैं, तो उसके बाद से हमारा कम से कम रेडियस कितना बनता है, नौ मीटर का। तो नौ मीटर का जो रेडियस बनेगा तो वहां पे हम कितना उठाएँगे, दस टन, ठीक है, नौ मीटर रेडियस पे। ऐसे ही देखिए यहाँ पे आएगा, तो यहाँ पे आपको हम फिर देखिए यहाँ ये फर्स्ट फ़र्स्ट टेलीस्कोपिक कितना निकालेंगे? आठ मीटर। और सेकेंड कितना निकालेंगे? चौबीस पॉइंट फोर मीटर। ग्यारह पॉइंट सिक्स तो होता ही है। तो ये टोटल जोड़ देंगे तो हमारा चौवालीस मीटर टोटल हो जाएगा बूम लेंथ। तो चौवालीस मीटर टोटल हो जाएगा तो हम इसमें इतना काम करेंगे। तब हमें कितना, अगर इतना चौवालीस पे काम करना है तो हमें फॉल्स कितना चाहिए? तीन चाहिए। ठीक है? हमारा रिविंग फॉल्स तीन चाहिए। तभी तभी हम ये काम कर सकते हैं। ठीक है? यहाँ पे हम दस टन उठाएँगे। ठीक है? साढ़े नौ टन। ऐसे चीज़ें आपको समझ में आएगा। और चीज़ें आपको अगर जानना होगा दोस्तों तो कमेंट में आइएगा, बताइएगा, हम आपको बताएँगे इंशाल्लाह। बाय।